नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी शुक्ला आज एक नए वीडियो के साथ आप लोग के सामने हूँ। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, इसमें जो स्क्रीन शॉट है उसमें लिया गया है एक दवा, उसका नाम है Meftal spas. अब इस ये दवा एक कॉमन पेन किलर है जो कि फीमेल्स के द्वारा, लेडीजों के द्वारा लिया जाता है। अगर हल्का फुल्का पेट दर्द है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान कई बार पेट में दर्द होता है तो उसको ख़त्म करने के लिए होता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल जब स्टार्ट होती है तो शुरू के एक दो दिन दर्द होता है बहुत तेज़ी से, कई बार होता है, कई बार नहीं होता है। तो होता है तो डॉक्टर इस दवा की सलाह देते हैं, Meftal spas की। तो ये है। इसके अलावा ये दवा दो तीन जगहों पर और भी काम करती है, जैसे आर्थराइटिस के मरीजों को दिया जाता है यह दवा, ठीक है। पेन किलर तो है ही है, मसल अगर आपका वो हो रहा है तो भी दिया जाता है। आर्थराइटिस में भी ये दवा कारगर है, ये दिया जाता है दवा। सबसे पहले आइए इस दवा के विषय में हम लोग बात करते हैं कि दवा है किस कैटेगरी की। तो सात दिसंबर को, सेवेंथ ऑफ दिसंबर 2023 को आईपीसी मतलब इंडियन फार्माकोपिया कमीशन, इन्होंने जो है इस दवा को लेकर के Drug Safety Alert जारी किया। क्या जारी किया? Drug safety alert. असल में ये दवा जो है ये N S A I D, N S A I D category की है। इसका मतलब क्या हुआ? N S A I D के मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ एन का मतलब नॉन, एस का मतलब स्टेरॉयडल, ए का मतलब एंटी, आई का मतलब इन्फ्लेमेटरी, डी का मतलब ड्रग। तो non steroidal anti inflammatory drug, drug की कैटेगरी में आता है। समझ रहे हैं? इसका साइड इफेक्ट क्या है, क्यों अलर्ट जारी किया गया? तो कहा यह गया कि इससे साइड इफेक्ट बहुत तेजी से दिखाई पड़ रहा है। अगर आप ये लंबे समय तक ये दवा इस्तेमाल करते हो, दिन भर में एक टैबलेट तो लिया जा सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा कतई नहीं। इसके बावजूद अगर लक्षण आपको दिखाई पड़ रहे हैं तो उन लक्षण को एक सिंड्रोम नाम दिया गया, इसको नाम दिया गया ड्रेस सिंड्रोम। इसका मतलब क्या हुआ? ड्रेस सिंड्रोम का मतलब क्या हुआ और कैसा होता है DRESS syndrome? D R E double S dress syndrome. तो ड्रेस का फुल फॉर्म क्या है? ड्रेस का मतलब है ड्रग, डी का मतलब ड्रग, are का मतलब रिएक्शन विथ, ई का मतलब होता है इस्नोफीलिया, and systemic symptoms. ठीक, तो ये जो रिएक्शन होता है किसमें होता है? ड्रग रिएक्शन है, इस्नोफीलिया में भी होता है, सिस्टेमिक सिम्टम्स होते हैं। ठीक है, ये जो होता है बहुत ही तगड़ा एलर्जिक रिएक्शन होता है। कैसा रिएक्शन होता है? Allergic reaction. ड्रग लेने के दो से आठ वीक के बाद, after two to eight week drug आप मेडिसिन जब ले लिए तो उससे दो से आठ सप्ताह के बाद में ये रिएक्शन सब दिखाई पड़ सकते हैं। इसमें कई बार तो इतना सीवियर रिएक्शन होता है कि इसको कहा एक गिल्टी निकलती है गले वले के आसपास। इस गिल्टी को कहा जाता है लिम्फेडिनोपैथी। इसका एक टेक्निकल टर्म है, ध्यान रखिएगा इसको। लिम्फेडिनोपैथी होती है, अर्थात गिल्टी निकलती है। समझ में आया? इसके अलावा इससे इंटेस्टाइनल क्रैम्प, मतलब आंत में मरोड़ पैदा होगा और स्टमक अल्सर भी पैदा हो सकता है इस दवा से। इतने इस दवा को लेकर के वो है रिसर्च हैं, दिखाए मतलब बताया गया कि ये साइड इफेक्ट्स हैं इस दवा के। अब इस दवा का सवाल ये पैदा होता है कि फिर ये जो है इसका उपाय क्या है? तो उपाय यही है कि अगर कोई भी रिएक्शन, पहली बात तो इस दवा को दिन भर में एक टैबलेट से ज़्यादा मत लो। उसके बाद में अगर कोई भी लक्षण दिखाई पड़ रहा है तुरंत अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करो। इसके अलावा ये जो जो कंपनी इसको बनाती है उसने भी अपना नंबर एक दिया है, हेल्पलाइन नंबर one eight double zero one eight zero three zero two four. तो इसमें जो है इस नंबर पर डायल करके आप सलाह ले सकते हो। ये जो है पीवीपीआई का नंबर है, अर्थात pharmaco vigilance programme of India, pharmaco vigilance programme of India, इसका जो है नंबर है और यहाँ से आपको कुछ राहत की बात की जा सकती है। तो साथियों ये रहा पूरा इस Meftal spas ड्रग के विषय में। उम्मीद करता हूँ कि यह जानकारी आपके लिए लाभान्वित करने वाली होगी, आपको लाभ मिलेगा इस जानकारी इससे। अगर ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और शेयर करिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।